Hello Friends, टेक्निकल विकास में आपका फिस स्वागत हैं तो कैसे है आप सभी लोग आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि मेंसड में कैसे account बनाए जाता है चलिए मेरे mobile screen पर वहाँ बताऊंगा कि कैसे किया जाता है सबसे पहले आपको Play Store से मेसव अपको डाउनलोड कर लेना है इसके बाद इसे ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपका कुछ इस तरीका इंटरफेस खुलेगा तो यहाँ पर आप से पूछेगा mail है या free mail है तो मैं mail सब पर select कर लेता हूं, उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे account लिखा होगा वसपर आपको click करना है, जैसे आप click करेंगे आपका कुछ इस तरीके का interface को लेगा, उपर में लिखा है फिर sign up पर आपको click करना है, फिर यहाँ पर आप से number पूछेगा, आपक पर OTP आए, तो यहाँ पर मैं अपना number डाल देता हूं, उसके बाद आपको यहाँ send OTP पर click करना है, जैसे आप send OTP पर click करेंगे, आपके mobile पर OTP आएगा, अगर आपका number उसी mobile में है, तो यह auto verify कर लेगा, नहीं तो आपके दूसरे number पर आएगा, तो आपको manually डालना पड़ यहाँ मेरा AC number पर था, तो यहाँ पर मेरा automatic verify हो गया है, उसके बाद यहाँ पर आपको edit profile पर click करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको नाम डालना है, तो चलिए मैं यहाँ पर नाम डाल लेता हूं अपना, उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे email डालना है, उसके बाद यह अब बोलते हैं वहाँ पर आपको select करना है तो यहाँ पर मैं हिंदी और इंग्लिस select कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर occupations यहाँ पर select करना है आप क्या काम करते हैं तो यहाँ student हूँ तो student पर click कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर about me पर लिखना है आप अपने बारे में कुछ भी लिख सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ पर thanks लिख देता हूँ उसके बाद यहाँ आपको business name लिखना है अगर आप मैसोब पर reselling करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपना business name लिख सकते हैं मुझे रीसलिंग नहीं करना है, तो मैं यहाँ कोई बेजनेस नहीं लिख रहा हूँ, उसके बाद नीचे यहाँ पर पीन कोड लिखा है, यहाँ पर आपको पीन कोड अपना डालना है, उसके बाद यहाँ पर नीचे सेटी लिखा है, आपको अपना सेटी डाल देना है, मैं उसके बाद यहाँ पर आपका profile तयार है उसके बाद other info में जाना है यहाँ पर आपको date of birth select करना है तो मैं यहाँ आपना date of birth select कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ नीचे muscle status select करना है आप married ही यहाँ यहाँ तो मैं यहाँ पर single हो तो यहाँ single select कर लेता हूँ इसके बाद यहां Number of Creed select करना है, यहां पर None, उसके बाद यहां नीचे Education लिखाया है, मतलब आप कहां तक पढ़े हैं, तो मैं यहां बैचलर select कर लेता हूँ, उसके बाद यहां पर Monthly Income है, आप कितना Monthly कमाते हैं, तो यहां पर मैं Up to 10,000 कर देता हूँ, उसके बाद नीचे है Education और Add Profile, इसमें अभी आप Data डाल सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है, तो मैं यहां Save पर Click कर लेता हूँ, उसके बाद आपको Back आजाना है, उसके बाद यहां पर Profile में अपना Photo भी लगा सकते हैं, Photo यहां पर Click करेंगे, तो यहां पर Camera का Option आएगा Gallery से, मतलब आप Camera से Photo गे सकते यहां Gallery से ले सकते हैं, तो मैं यहां Gallery से Select कर लेता हूँ, Photo Select करने के बाद आपको यहां पर Crop कर लेना है, और आपका यहां पर Photo आ जाएगा, दिखेंगे मेरा Photo आ गया है, अब Profile से Back आ जाना है, तो इस तरह से आप Account बना सकते हैं, और Swapping कर सकते हैं, अगर Account बनाने में फिर और भी आपको कोई दिक्कात आता हो, तो आप Comment करके पूछ सकते हैं, वीडियो पसंद आये तो इसे एक Like किजेगा, अपने Friend और Family के साथ Share करें, और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूले, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए Bye, Take Care